Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं future state the next Batman के थर्ड पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम लास्ट वाले एपिसोड में देख चुके हैं, बैटमैन उन दोनों खूनियों के पास पहुंचता है, बट तभी वहां पे Magistrate के प्राइवेट कॉप्स भी आ जाते हैं। तो बैटमैन हमें बताता है Magistrate के प्राइवेट कॉप्स को ऑर्डर है कि जो भी मास्क में दिखे उसे वहीं पे उड़ा दो। यहाँ मैं हूँ और मेरे साथ दो लोग हैं, हमारे पास पहले ही टाइम कम है, बट मुझे कुछ और सेकंड चाहिए होंगे। बैटमैन हाथ उठा लेता है। वो कहता है शूट मत करना, मैं हार मानता हूँ, इन दोनों को हर्ट मत करना। तो उनमें से एक कैप्टन स्टैंज से पूछता है कि हमें क्या करना है। वो कहता है सबको उड़ा दो। बैटमैन कहता है ना कोई ड्यू प्रोसेस ना कोई ट्रायल, सीधा उड़ा दो। तभी वो उन ड्रोन्स पे ईएमपी फेंकता है। वो कहता है ये ड्रोन्स को कुछ टाइम के लिए मैस में डाल देंगे और मुझे वो टाइम मिल जाएगा जो मुझे चाहिए। वो उन दोनों से कहता है तुम मेरे पास ही रहना, और वो उन रोबोट से लड़ने के लिए चला जाता है। वो उनसे लड़ता है और उनको तबाह कर देता है। तो वहाँ काफी धुआं हो जाता है। तो कैप्टन उन्हें कहता है बैटमैन पे निगाहें रखो। जब वहां से धुआं हटता है तो बैटमैन उन पे कुछ डिवाइस फेंकता है जिनसे उन्हें शॉक लगता है, बट कैप्टन स्टैंज उस पे गोलियां चला देता है। बट बैटमैन बचते हुए वहां तक जाता है और उसको मुक्का जड़ देता है। वो उसको पीटता है और फेंक देता है। बैटमैन उन दोनों को अपने साथ लेके जाता है। वो बाइक पे बैठने वाला होता है कि तभी वहां पे एक ड्रोन आ जाता है जो एक मिसाइल छोड़ता है और उसकी बाइक तबाह हो जाती है। वो मुड़ के वापस आता है। बैटमैन बताता है कि ये मशीन्स हैं जिनमें आत्मा नहीं होती, ये ना तो सोचते हैं ना इन्हें फील होता है, इन्हें कोई डर नहीं लगता, ये मुड़ के वापस आ जाती हैं लड़ने के लिए, इसीलिए मैं अभी फायदे में हूँ। वो एक पत्थर उठाता है और उस पर फेंक देता है। वो उस ड्रोन को लगता है और वो तबाह हो जाता है। बैटमैन कहता है चलो चलें। तो वो आदमी कहता है अगर हम भागे तो वो हमें मार देंगे। तो बैटमैन कहता है अगर तुम यहाँ रुके तो वो तुम्हें फिर भी मार देंगे, तुम मुझे सरेंडर करो, मैं तुम्हें बचा लूंगा, बट ये सब यहाँ पे खड़े होके नहीं हो सकता। वो कहते हैं ठीक है हम तुम्हारे साथ चलेंगे, और वो लोग वहां से भाग जाते हैं। तो यहाँ स्टैंज पहुंचता है पीस कीपर जीरो वन के पास। उसके चोट लगी होती है। तो पीस कीपर जीरो वन कहता है तुम्हें क्या हुआ? तो स्टैंज बताता है कि मेरी टीम का टारगेट से सामना हुआ, मैंने खुद की पहचान बताई। तो पीस कीपर जीरो वन कहता है क्या तुमने अपनी पहचान बताई? क्या तुम्हें शूट ऑन साइट का मतलब नहीं पता? तुम एक प्राइवेट कॉप हो जिसको पैसे दिए जाते हैं बैटमैन को खत्म करने के, तुम्हें बस गोली चलानी थी, तुम्हारे पास दो साइबर थे, दो ड्रोन्स थे और आठ आदमी, फिर भी तुमसे ये नहीं हो पाया। तो स्टैंज कहता है द रियल बैटमैन। तो पीस कीपर जीरो वन कहता है वो कोई दी बैटमैन नहीं है, असली बैटमैन मर चुका है। तो स्टैंज कहता है मैंने उस बैटमैन के बारे में सुना है कि जब वो लोग उस तक पहुंचे तो उसमें फाइट करने की इच्छा खत्म हो चुकी थी। तो पीस कीपर कहता है तुम ये कहना चाहते हो कि हम लकी थे कि हम उसे मार पाए? तो वो कहता है नहीं सर। तो पीस कीपर जीरो वन कहता है तुम एक नकली मास्क पहने हो इसे पिट के आ गए हो और बातें ज्यादा करते हो, तुम अपनी टीम को लेके जाओ, तब तक वापस मत आना जब तक उस बैटमैन का केप खून में भीगा ना हो। तो वो बाहर आता है तो उसके साथ ही पूछते हैं क्या हुआ, तो वो कहता है क्या ही हुआ होगा, तुम्हें पता ही है, उसने बस वाट लगा दी। तो उसके साथ ही कहते हैं पीस कीपर जीरो वन बातें तो बड़ी करता है पर उसने कभी बैट का सामना नहीं किया। तो स्टैंच कहता है मुझे नहीं पता, बट जब भी उससे बैटमैन के बारे में बात होती है वो थोड़ा सा फास्ट हो जाता है, कुछ तो वो जानता है जो वो नहीं बताने देना चाहता। तो उसके साथ ही कहते हैं हमारे पास और ड्रोन्स भी हैं। तो स्टैंच कहता है ये हम ड्रोन्स पे नहीं छोड़ सकते, उन तीनों को ढूंढो और मैं खुद उस बैटमैन की खोपड़ी में गोली घुसाना चाहता हूँ। तो यहाँ हम देखते हैं कि जब और माइक पहुंचते हैं कमिश्नर के पास, तो जब कमिश्नर को बताती है कि जिसकी मौत हुई है उसके खिलाफ कुछ भी नहीं था, ना कोई वारंट था, ना कोई लोन था, कुछ भी नहीं। तो कमिश्नर कहती है वो एक एवरेज गाय था मतलब, बट जब कहती है मुझे ये मामूली खून नहीं लगता, नहीं तो बैटमैन इसमें इन्वॉल्व नहीं होता। तो वो कहती है जब हमें बैटमैन को फॉलो नहीं करना, इन सब की वजह से पहले ही यहाँ पे पीस कीपर्स आए हैं। तो जब कहती है मैंने तो बस इतना कहा कि मुझे सही नहीं लगता कुछ, और पीस कीपर्स को इसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। तो कमिश्नर कहती है कि अभी के लिए पब्लिक को मास्क वालों से बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता और हम पब्लिक की सेवा करते हैं, और अगर तुम दोनों ही बैटमैन के ऑपोजिट में आ गए तो क्या पता वो शूट ऑन साइट का ऑर्डर डिटेक्टिव्स को भी दे दें। तो यहाँ हम देखते हैं बैटमैन उन दोनों को किसी जगह पे ले जाता है। वो कहते हैं ये क्या है, तो बैटमैन बताता है ये कभी चर्च होता था बट अभी सेफ हाउस है। तो वो लड़की पूछती है हम यहाँ क्यों हैं, तुम हमारी हेल्प क्यों कर रहे हो? तो बैटमैन कहता है तुम जानना चाहती थी ना मुझे जस्टिस में विश्वास है या नहीं, हाँ मुझे है, इसीलिए तुम ट्रायल डिजर्व करते हो, एग्जीक्यूशन नहीं। वो कहता है तुम में से कोई मेडिकल प्रोफेशन में था, मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए क्योंकि मुझे बुलेट लगी थी, मैं अपने सूट का एक पार्ट निकालने वाला हूँ, उसके बाद खून बहना स्टार्ट हो जाएगा, इसे लो और मेरे जख्म पे लगा देना। तो वो कहते हैं इससे पेन नहीं होगा। तो बैटमैन कहता है पेन तो होगा बट मरने से तो अच्छा ही है। तो वो फ्लेम निकाल के उसके जख्म पे लगा देते हैं। तो वो आदमी पूछता है ये तुम्हें बाकी के निशान कहाँ से मिले हैं, क्या ये भी पीस कीपर्स के साथ फाइट में मिले हैं? तो बैटमैन कहता है नहीं, ये मेरी ओल्ड जॉब के हैं जिसमें मुझे काफी टॉर्चर होता था, तुम लोग एक मिनट लो, उसके बाद हमें मूव होना है। तो वो आदमी कहता है तुम्हें रेस्ट नहीं करनी चाहिए। तो बैटमैन कहता है हाँ, बट अगर हमने रेस्ट की तो हम ये नाइट को निकाल नहीं पाएंगे। तो यहाँ तान्या अपने पति ल्यूशियस के पास जाती है। वो उसे बताता है कि वेन इंटरप्राइजेस जो भी वेपन भेजता है पीस कीपर को, हम पूरा एफर्ट करते हैं कि वो नियम की पालना करते हुए बनाए जाएं। तो तान्या कहती है देखो मैं कोई शेयर होल्डर नहीं हूँ, मैं एक वकील हूँ और मुझे ये मेक श्योर करना है कि शूट ऑन साइट का ऑर्डर कोर्ट में खड़ा हो सके। तुम अभी वेन इंटरप्राइजेस हो, तुम इसका पार्ट हो। तो वो उसे बताता है कि ये जो मास्क वाले हैं ना, ये कानूनों की पालना नहीं करते और ये भी नहीं सोचते कि कौन अच्छा है और कौन बुरा। तो तान्या कहती है वो सभी लोग बैड हैं, बट तुम मेरी जॉब को और ज्यादा मुश्किल बना देते हो जब तुम लॉ का यूज करते हो लोगों को मारने के लिए। तो वो कहता है अगर तुमसे अपना काम नहीं होता तो पीछे हट जाओ, पीस कीपर को अपना काम करने दो। तो वो गुस्सा होके वहां से चली जाती है। वो उसको बुलाता है तो वो कहती है नहीं, तुमने कह दिया जो कहना था, मैं अपने ऑफिस में जाने वाली हूँ ताकि सोच सकूं कि इसको कैसे बचाया जा सकता है। तो उसकी बेटी टिफ कहती है, आपको ये सही लगता है कि कॉप्स किसी को भी देखते ही उस पर गोली चला दें, इसके बावजूद कि आपने हमें अभी तक जो भी सिखाया है। तो तान्या कहती है ये अलग है। तो उसकी बेटी कहती है ये कभी भी अलग नहीं था, ये बस हमारे लिए अलग था। तो तान्या कहती है जस्टिस कभी भी मास्क नहीं पहनता, कभी नहीं। तो उसकी बेटी वहां से चली जाती है। वो अपने भाई ल्यूक के पास जाती है और कहती है कि मुझे कुछ बात करनी है। वो उसे कहती है मुझे ये बताओ क्या तुम बैटमैन हो? वो कहता है क्या, ये क्या बात हुई? वो कहती है यस और नो। तो वो कहता है नहीं, मैं बैटमैन नहीं हूँ। तो वो कहती है तुम झूठ तो नहीं बोल रहे, जैसे तुमने बैटविंग के लिए झूठ बोला था। तो वो कहता है मैंने झूठ नहीं बोला, मैंने बस किसी को नहीं बताया था। तो वो कहती है तुम मुझे शब्दों में मत उलझाओ, अगर तुम बैटमैन हो तो परेशान करना बंद कर दो, क्योंकि तुम मॉम और डैड को खत्म कर रहे हो। तो वो कहता है मॉम डैड के अपने ही इश्यूज हैं, मॉम सभी ब्लेम मास्क वाले पे डालती हैं जो भी टैम के साथ हुआ। डैड का मुझे पता नहीं कि वो उससे रिकवर हो पाए या नहीं, जो भी पंच लाइन ने उनके साथ किया था। और टिम घर वापस आ चुका है। तो वो कहती है जेस। तो वो उसको कहता है वो चाहे खुद को जो भी कहे बट वो किसी काम का नहीं है। तो वो कहती है ऐसा मत कहो, वो हमारा भाई है। तो वो कहता है उसने सब कुछ खराब किया और फैमिली को अकेला छोड़ दिया। और तुम्हें हैरानी होती है कि मॉम एंड डैड में इश्यूज क्यों हैं। तो वो कहती है मुझे ये समझ नहीं लग रहा कि मुझे बैटमैन के बारे में कैसे सोचना चाहिए। तो ल्यूक उसको कहता है मैंने भी मास्क पहना हुआ है, जो भी नाइट को गौतम में जाता है और वहाँ की बकवास का सामना करता है वो अच्छा ही होगा। तो यहाँ हम पहुंच चुके हैं बैटमैन के पास। वो उन्हें कहता है मूव होने के लिए रेडी हो जाओ, पीस कीपर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस को ट्रैक करते हैं, मैं जैसे ही पुलिस को फोन मिलाऊंगा उन्हें पता चल जाएगा। तो वो आदमी कहता है क्या पुलिस, तुम पागल हो, तुमने तो कहा था हमारी हेल्प करोगे। तो बैटमैन कहता है मैंने तुम्हें ये कहा था कि मैं तुम्हें एग्जीक्यूट होने से बचाऊंगा। तो वो कहता है अगर तुमने पुलिस को बुलाया तो वो हमें खत्म कर देंगे। तो वो कहता है तुमने उस आदमी का खून किया है, तुम ऐसे ही नहीं जा सकते, मैं किसी को जानता हूँ जिससे हमें हेल्प मिल सकती है। तो वो फोन मिलाता है डिटेक्टिव चब को। वो कहता है मुझे तुमसे बात करनी है। तो चब कहती है वाह, मुझे भी तुमसे बात करनी थी और तुम्हें अरेस्ट भी करना था, क्यों ना तुम ही आ जाओ, सब कुछ आसानी से हो जाएगा। तो बैटमैन कहता है मुझे पता है तुम उन लोगों को ढूंढ रही हो जिन्होंने वो खून किया है, उन्होंने सब कुछ मान लिया है, बट इसके पीछे भी एक स्टोरी है, इनको ट्रायल मिलना चाहिए। तो वो कहती है उनको ये मास्क पहनने से पहले सोचना चाहिए था। तो बैटमैन कहता है मुझे शूट ऑन साइट के ऑर्डर का पता है, मुझे पता है पीस कीपर्स इनको नहीं छोड़ेंगे। तो वो कहती है तुम इसमें मुझे क्यों इन्वॉल्व करना चाहते हो? तो बैटमैन कहता है क्योंकि तुम अच्छी हो, और जब अच्छे लोग बैड लॉज के खिलाफ खड़े नहीं होंगे तो इस दुनिया का कुछ नहीं हो पाएगा। तो चब कहती है हाँ बहुत लकी हूँ मैं, तुम उन्हें सिटी हॉल में ले आओ, वहां से मैं उनकी कस्टडी ले लूंगी। तो बैटमैन कहता है ठीक है, हमें एक घंटा दो। तो चब कहती है ठीक है।
बट मैं तुम्हें उन पीस कीपर से नहीं बचा पाऊंगी, और हाँ मैं ये भी प्रॉमिस नहीं करती कि मैं तुम पे गोली नहीं चलाऊंगी। तो बैटमैन कहता है वो मैं देख लूंगा। तो माइक कहता है क्या हुआ? तो चब उसे बताती है और कहती है हमें जाना होगा। तो बैटमैन उन्हें बताता है कि मेरी बात हो गई है, वो तुम्हें कस्टडी में ले लेगी। बट तभी वो आदमी बैटमैन पे हमला करता है, वो उसकी चोट के ऊपर डंडा मारता है और बैटमैन जमीन पे गिर जाता है। उसकी वाइफ कहती है ऐसा मत करो, तो वो अपनी वाइफ को भी धक्का देता है। वो कहता है मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, और वो भी इसलिए कि हमने उस गंदे आदमी को खत्म किया, शायद इसके बाद भी हम पकड़े जाएं, बट क्या पता हमें वो छोड़ दें जब उन्हें पता लगे कि हमने बैटमैन को मार दिया है। तो हम देखते हैं कि वो बैटमैन का गला घोटना शुरू कर देता है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।